Hello Friend, aaj ki is video में हम डिस्कस करने वाले हैं कि phone reset karne ke baad आप अपना purana google pay account किस तरह से ओपन कर सकते हैं। तो चलिए हम आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, दिखाते हैं कैसे ओपन करना है। दोस्त यहाँ पर जब आप phone reset karne ke baad google pay application को ओपन करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको आपका नंबर मांग रहा है तो यहाँ पर वही नंबर देना है जिससे आपने purana account google pay पर बनाया था। अब यहाँ पर यदि आप पासवर्ड भी भूल जाते हो तो फिर क्या करना, वो चीज़ मैं डिस्कस करूँगा, बट यहाँ पर जो जो स्टेप बता रहा हूँ वो करते जाइए, हंड्रेड परसेंट ओपन कर पाएंगे। यहाँ पर सबसे पहले इंडिया सेलेक्ट कर दीजिएगा और यहाँ पर अपना वही purana नंबर डाल दीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ पर नंबर डाल देते हैं। तो चलिए यहाँ पर नंबर डाल लेंगे। यहाँ पर हमने नंबर डाल दिया है। अब जस्ट नंबर डालने के बाद यहाँ पे हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से आ जाता है कि चूज़ एन अकाउंट। तो यहाँ पर आपका गूगल पे में कौन सा मेल आईडी था, यहाँ पर आप एरो के निशान पर क्लिक करेंगे और उसी मेल आईडी को सेलेक्ट कर देंगे, ठीक है। अगर दोस्त यहाँ पे वो मेल आईडी नहीं है तो add account, add another account पर क्लिक करके आप उसे ला सकते हैं, अदरवाइज़ आप किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं जो आपके फ़ोन में मेल आईडी है। यहाँ पर इतना कर देते हैं तो इसके बाद आपको ऐड एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाता है नीचे की ओर, इस पर आप क्लिक कर देंगे। तो दोस्त यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ओटीपी आ चुका है। यहाँ पर your Google account OTP, तो इसको हम डाल देते हैं यहाँ पे। दोस्त यहाँ पर देख सकते हैं ये ओटीपी वेरीफाई हो रहा है। अब जस्ट इसे थोड़ा सा हम वेट करेंगे। इस तरह से आपका अकाउंट यहाँ पर इंटर हो जाओगे आप, ठीक है। यहाँ पर आपको मेक गूगल पे बेटर, तो यहाँ पर आपको नो thanks पर क्लिक करना है, not now पर आप क्लिक कर दीजिए, अभी यहाँ पे गॉट it पर क्लिक कर दीजिए। इस तरह से आपका गूगल पे अकाउंट ओपन हो जाता है। बट यहाँ पर अभी अब आपको जस्ट आपने phone reset कर दिया था तो यहाँ पर देख सकते हैं गूगल पे अकाउंट ओपन तो हो गया है, बट यहाँ पर ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन आता है। अदरवाइज़ आप प्रोफाइल में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप बैंक अकाउंट ऐड कर दीजिएगा, अदरवाइज़ आप नहीं करेंगे ऐड तो आप कोई भी लेन देन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे आ जाता है सेट अप पेमेंट मेथड, तो इसी पर आप क्लिक करेंगे, ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक कर दीजिएगा। ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका जो भी बैंक हो उस बैंक को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मान लीजिए आपका कोई भी है जो भी है आपका, तो उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर इस तरह से मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और देख सकते हैं कंटिन्यू पर यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ देख सकते हैं यहाँ पर नाम पूछ रहा है कौन सी सिम एयरटेल है कि जियो है ये नंबर, तो मैं यहाँ पर एयरटेल पर क्लिक कर देता हूँ और कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्त यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से एक एसएमएस जाएगा आपके नंबर में और आगे क्या प्रोसेस है, बस आप बने रहिए वीडियो पे, आप सीख जाएंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से आ गया है। तो इस तरह से देख सकते हैं adding U P I I D is to improve your payment experience. यहाँ पर इस तरह से मैसेज आएगा और इस तरह से लोडिंग ले रहा है, तो आप लेने दीजिए थोड़ा सा लोडिंग। यहाँ पर बैंक अकाउंट ऐड हो रहा है, तो देख सकते हैं बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है इस तरह से। यहाँ पर देख सकते हैं your U P I number will be linked soon. तो यहाँ पर बस आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे इस तरह से। और यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन बता रहा है कि you can only send, कितना अमाउंट सेंड कर सकते हैं, पिन ऑन, यहाँ पर लिखा है enter U P I pin on only on the U P I pin screen. तो दोस्त यहाँ पर बोल रहा है केवल आप जब किसी को पेमेंट करें तभी आप अपना पिन डालें, अदरवाइज़ पिन, पिन ना डालें, ठीक है ना।
यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन बता रहा है, आप इंस्ट्रक्शन को फॉलो करिए और कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे तो आपका पुराना अकाउंट जो भी था वो आप यहाँ पर आकर ऐड कर देंगे। आपका पुराना देख सकते हैं गूगल पे इस तरह से ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर आप चाहें तो बैंक बैलेंस चेक कर सकते हैं, कुछ भी जो भी आपको करना है तो आप वो चीज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर बैक आ जाएंगे। दोस्त अपना आप बैलेंस चेक करना चाहते हैं, अपने बैंक अकाउंट को बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो बस इसी एरो के निशान पर अपने प्रोफाइल में ही अपने एरो के निशान पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप बैंक पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आ जाएंगे। सबसे पहले तो आप यदि अपना पिन आपको नहीं पता है तो फॉरगेट यूपीआई पिन पर क्लिक करेंगे। देख सकते हैं चेक बैलेंस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे एक पिन मांगता है, ठीक है ना। यदि पिन आप भूल गए हैं, बाई चांस पिन भूल चुके हैं तो दोस्त आप, आप क्या करेंगे, आपके पास एक ऑप्शन इसे बैक करिए यहाँ पर और यहाँ पर देख सकते हैं फॉरगेट यूपीआई पिन पर क्लिक करेंगे। इस तरह से गैदरिंग इन्फॉर्मेशन फ्रॉम यूपीआई और यहाँ पर डेबिट अथवा एटीएम, एटीएम कार्ड से अथवा आधार कार्ड से दो ऑप्शन रहते हैं आपके पास, तो आप दो में से किसी एक का यूज़ कर लीजिए और कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिए। और डेबिट कार्ड मैंने चूज़ किया जैसे, तो यहाँ पर देख सकते हैं सिक्स डिजिट डालना पड़ेगा अपने डेबिट कार्ड का। जैसे कि हमारा ये डेबिट कार्ड यहाँ पर देख सकते हैं, हमारा ये डेबिट कार्ड है इस तरह से। इस डेबिट कार्ड का सिक्स डिजिट हमारा जो है लास्ट के डालना पड़ेगा और एक्सपायरी डेट डालनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डाल दूंगा तो हमें एक नया यूपीआई पिन बनाने का ऑप्शन आ जाएगा, हम एक यूपीआई पिन बना पाएंगे। और यूपीआई पिन जैसे ही बन जाएगा फिर आप बैलेंस चेक करना हो या फिर किसी को पैसा ट्रांसफ़र करना हो, कुछ भी करना हो, आप यहीं से कर पाएंगे अपने गूगल पे से। फिर तरह से आप फिर से गूगल पे का यूज़ कर सकते हैं बहुत ही आसानी से और आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैंने दिखाया है किस तरह से दोस्तों आप यूपीआई पिन बना सकते हैं, बैलेंस का चेक कर सकते हैं, बैंक अकाउंट कैसे लिंक कर सकते हैं और गूगल पे पर अपना अकाउंट, पुराना अकाउंट को ओपन कैसे कर सकते हैं। हाँ, एक बात ध्यान दीजिएगा कि आपका नंबर जो है इसी में लगा हो, इसी मोबाइल में, तभी आप जो है ये कर पाएंगे, अदरवाइज़ आपको ओटीपी मिलना चाहिए, ठीक है। सो धन्यवाद चैनल विजिट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो से हेल्प मिला तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। I hope आपको बाकी चीज़ें पता हो, पैसा ट्रांसफ़र करना, पैसा रिसीव करना या फिर खुद को ट्रांसफ़र करना, कॉन्टैक्ट नंबर में किसी को भेजना, क्यूआर कोड से भेजना, सब कुछ यहीं पर ही ऑप्शन है, सारे ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं। अपनी यूपीआई आईडी चेक कर लेना, अपने नंबर को यूपीआई आईडी आपकी बन जाएगी तो आपके नंबर में भी कोई भी पैसा भेज सकता है। सो इस तरह से आप गूगल पे का फिर से यूज़ कर पाएंगे अपने पुराने गूगल पे को। सो धन्यवाद चैनल विजिट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।